हेलो फ्रेंड्स रादे रादे वेलकम टू माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको पांच नंबर लड्डू को पाल जी के लिए ये प्यारी सी फ्लावर ड्रेस बनाना बताऊंगी इसको आप छोटे बड़े किसी भी साइज में बना सकते हैं मैंने ये पांच नंबर आप सबसे एक रिक्वेश्ट है अगर आप मेरे चैनल पर रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करना और अपने फैमली फ्रेंड्स में जरूर से एर करना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब को सबसे पहले मिलती रहे देखे फ्रेंड्स दे अब यहां पर एक दो तीन तीन चैन करने के बाद यहीं पर सेम प्लेज पर मैं एक बार और डबल क्रोशिया करूँगी अब यहां देखे यहां नेक्स्ट वाली को मैं इस तरह से फ्रन्ट पोश्ट करूँगी इस तरह से उठाऊँगी और यहां पर फ्रन्ट पोश्ट डबल क्रोशिया बनाऊँगी इस तरह से अब यहां पर मैं एक होल में दो बार डबल क्रोशिया करूँगी और नेक्स्ट को मैं फ्रन्ट पोश्ट करूँगी जो फ्रन्ट पोश्ट वाले डबल क्रोशिया बनाएंगे उसको थोड़ा सा हम इस तरह से लंबा रखेंगे और नेक्स्ट होल में मैं दो बार डबल क्रोशिया करूँगी और यहां पर इस नेक्स्ट वाले को मैं फ्रन्ट पोश्ट करूँगी एक में हमें दो बार डबल क्रोशिया करना है और उस से अगले को हमें फ्रण्ट पोश्ट करना है इसी तरह से मैं इस पूरी रो को बना कर कम्पलीट करती हूँ विकिए friends हमारी फ़र्ष रॉबर्ण कर कम्पलीट हो गया है और लास्ट में पास फ्ररन्ट कोस्ट व्या डवल-डब खुरोषिया आया है सुरू में मैंने यहाँ पर एक होल में दो बार डवल-बब खुरोषिया किया था तरह से और जो प्रंट पोश्ट वाला डबल कुरोसिया है वहां पर मैं प्रंट पोश्ट करूँगी देखे फर्ष्ट वाले में मैं एक बार डबल कुरोसिया करूँगी और जो हमारा प्रंट पोश्ट के पास डबल कुरोसिया है उसमें दो बार करूँगी हर एक round में एक एक double crochet हमें बीच में increase करते जाना है और front post के उपर front post करना है देखे पहले हमारे पास ये दो double crochet थे अब के बार हमारे पास ये बीच में 3 double crochet हो गए और इसी तरह से मैं अपने जितने round मुझे बनाने हैं उतने बना कर complete करती हूं देखे friends हमारा ये घेरा बनकर ready हो गया है यहाँ पर मैंने एक दो तीन चार पांच पांच round मैंने front post वाले घेरे के यहाँ पर yellow color से दिये हैं और एक same मैंने इसी तरह से front post वाला घेरा बनाया है ये green color से दिया है और अब मैं आपको इस तरह से flower बनाना बताऊंगी देखिए यहाँ से मैंने green color को इस तरह से लेना है और यहाँ पर एक ring बनाना है इस तरह से रिंग बनाने के बाद यहाँ पर एक chain करके इसको इस तरह से joint करना है इस धागे को हम इस तरह से चोटा कर सकते हैं अब इस ring के अंदर मैं बारा बार सिंगल क्रोशिया करूंगी एक दो तीन इस तरह से बारा बार सिंगल क्रोशिया करके फिर मैं आपको दिखाते हूं जहां पर मैंने बारा बार सिंगल क्रोशिया कर लिया है और इस धागे को मैं इस तरह से टाइट कर दूँगी अब जहां पर मैंने एक chain बनाई है वहां से मैं इसको इस तरह से सिंगल क्रोशिया के साथ जोइट करूंगी और यहां से एक chain लेकर इस धागे को मैं यहां से मैं पिंक कलर से अपना वर्क स्टार्ट करूंगी यहां मैंने पिंक कलर में नोट लगा ली है अब देखिए यहां पर एक दो तीन चार चार चैन लेने के बाद यहां पर इस तरह से एक बार लूप लेंगे और दो बार दो बार इस तरह से लूप लेने के बाद नेक्स्ट होल में जाएंगे और यहां पर रिपल क्रोशिय करेंगे इस तरह से दो को निकालना एक बार और फिर से दो लूप निकाले जब हमारे पास यह दो लूप रह जाएं तो इनको हम नहीं निकालेंगे इसी तरह से रहने देंगे फिर से हम यहां पर दो बार लूप लेंगे और सेम प्लेस पर एक बार और इस तरह से यहां पर सिंगल दो लूप निकाले फिर से दो निकाले यह हमारे क्रोशिया हुक में अब तीन धागे रह गए अभी इन तीनों को हम एक साथ निकालेंगे फिर से हाँ पर 1, 2, 3, 4, 4 चैन लेने के बाद next hole में जाएंगे और यहाँ इसको single crochet करेंगे इस तरह से फिर से रहाँ पर 1, 2, 3, 4, 4 चैन करने के बाद फिर से यहाँ पर इस तरह से 2 loop लेंगे और next hole में जाएंगे एक बार निकाला दो बार फिर से यहीं पर मैं इस तरह से लूप लिए एक बार निकाला दो बार और इन तीनों को मैं एक साथ निकाल दूँगी फिर से यहां पर एक, दो, तीन, चार चार चैन करने के बाद नेक्स्ट होल में जाएंगे और यहां पर एक बार सिंगल प्रोजिया करेंगे देखे हमारी दो पत्तियां बन कर रेडी हो गई है अब यहां पर एक, दो, तीन, चार चार चैन करेंगे और फिर से यहां पर एक बार लूप लिया दो बार अब हम next पत्ती भी इसी तरह से बनाएंगे next hole में जाएंगे यहाँ पर दो लूप निकाले फिर से हमने दो निकाले फिर से यहाँ पर इस तरह से धागा लेंगे और same place पर एक बार और यहाँ पर दो बार निकालेंगे पूरा ट्रिपल क्रोसिया नहीं बनाएंगे इस तरह से जब यह तीन लूप रह जाए तो तीनों को एक साथ निकालेंगे दो बार हमें यहाँ पर half ट्रिपल क्रोसिया करना है फिर यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चार चैन लेने के बाद next hole में जाएंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोसिया करेंगे यह हमारी तीन पतिया मन गई एक, दो, तीन, चार चार चैन लेने के बाद फिर से next hole में हम यहाँ पर ट्रिपल क्रोसिया करेंगे इस तरह से लूप लेना है अब हमारे पास यह तीन रह गए तो तीनों के एक साथ निकाल लेंगे अब फिर से यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चार चैन लेने के बाद next hole में जाएंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोसिया करेंगे फिर से एक, दो, तीन, चार चार चैन लेने के बाद यहाँ पर दो बार लूप लेंगे और next hole में जाएंगे दो लूप निकाल दिये फिर से हम दो लूप निकालेंगे यहाँ पर हमारे पास एक हमारे पास पहली ही था और एक हमारे पास और हो गया अब फिर से हम फिर से दो निकालें और फिर दो ये हमारे पास तीन रहे गे, तीनों को हम एक साथ निकालेंगे, फिर से यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चार चैन करने के बाद, नेक्स्ट वाले होल में जाएंगे, और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया के साथ इसको जोइंट करेंगे, अब एक, दो, तीन, चार, चार चैन करन करने के बाद फिर से उसी तरह से हमें सभी पतियां बनानी है यह हमारे पास छे पतियां बनेंगी एक दो एक दो तीन चार चार चैन करने के बाद इसको यहीं पर लास्ट वाले हूल में जाएंगे और इस तरह से जोइट करेंगे फिर एक चैन लेकर यहां से इस थागे को मैं कट कर दूँगी देखें इस तरह से हमारा यह फ्लावर बन गया है अब जो हमने यह बोडर बनाया है साइड में वो मैं आपको बनाना बताऊंगी देखें यहां पर सभी धागों को मैंने पीछे से अच्छे से अर्जेस्ट कर दिया है अब देखें यहां पर रेड कलर का धागा मैं यहां से अटेच करूँगी यहां पर मैंने रेड कलर के धागे में नोट लगा लिए है इस तरह से जोइंट करने के बाद यहां पर एक दो तीर चार पांच पांच चैन करनी है पांच चैन करने के बाद जो हमारा यह यहां पर यहां उपर वाली साइड मीडल में हम इसको इस तरह से सिंगल क्रोशिये के साथ जोइंट करेंगे और फिर यहां पर एक दो तीर तीन चैन करने के बाद यह जो अगले दो लूप है उनमे से इसको यहां पर इस तरह से निकालेगे फिर से एक दो तीन तीन चैन करने के बाद इसको देखिए यहां पर सिंगल क्रोशिये के साथ जोइंट करेंगे इस तरह से अब देखे फिर से यहां पर एक दो तीन तीन चैन बनाने के बाद यहां मिडल में जाएंगे और इस तरह से सिंगल प्रोसिया करेंगे फिर से यहां पर एक दो तीन तीन चैन करने के बाद यहां से अगले दो लूप उठाएंगे और यहां पर एक परल की तरह बन जाएगा फिर से यहां पर एक, दू, तीन तीन चैन करने के बाद जहां पर हमने एक पिंक जोइंट किया था भही पर जाएगे और वहाँ पर इसको सिंगल क्रोशिए के साथ जोइंट कर देंगे फिर से एक, दो, तीन, तीन चैन करने के बाद इसको यहाँ पर, इसके मीडल में यहाँ पर देखे यहाँ पर सिंगल प्रोशी के साथ जोइट करेंगे एक, तो, तीन, तीन, तीन चैन करने के बाद यहाँ से अगले दो लूट उठा कर यह हमारा परल बन जाएगा फिर से एक तो तीन तीन चैन करने के बाद यहाँ पर सिंगल करोसिया करेंगे देखे इसी तरह से मैं इन तीन पतियों पर भी यह बोडर बना देती हूँ देखे अब लाश्ट में हमने यहाँ पर सुरू में हमने पांच चैन बनाई थी तो यहाँ सैकिन वाली चैन में जाएंगे और इसको स्लिप स्टीच के साथ जोइट करेंगे और एक चैन लेकर इस थागे को मैं यहाँ से कट कर दूँगी देखे यह हमारा फिलार बन कर रेडी हो गया है और इसी तरह से मैं सभी फलार बना कर रेडी कर लेती हूँ फिर आपको इसमें क्रोशिय की हेल्प से अटेच करना बताऊंगी देखे यहाँ पर मैंने सभी फलावर बना कर रेडी कर लिये हैं और अब मैं आपको इनको यहाँ पर अटेच करना बताऊंगी यहाँ पर दो flower मैंने attach कर लिये हैं आगे देखिए यहाँ पर हमारा जो front post वाला double cross या है उसके उपर मैंने यहाँ पर single cross या कर दिया है अब देखिए यहाँ पर एक बार single cross ये किया और next में भी एक बार single cross किया अब धर्ड में जाकर यहाँ पर मैं flower को इस तरह से लूगी यहाँ से उल्टा लेना है और क्रोशिया हूप में जो हमने यह तीन की चैन बीच में बनाई थी उपर वाली साइड वहाँ पर क्रोशिया हूप को डालेंगे और नीचे से हम थर्ड वाला लूप इस तरह से लेंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया कर देंगे इस तरह से यहाँ से हमारा यह अटेच हो गया अब नेक्स्ट वाले होल में जाएंगे एक बार सिंगल क्रोशिया करेंगे और नेक्स्ट में भी एक बार सिंगल क्रोशिया यहां बीच में हमने दो बार सिंगल क्रोशिया किया अब देखे थर्ड में जाएंगे पहले तो हम यह नेक्स्ट वाला लूप उपर वाली साइड से जहां पर तीन की चैन बनाई थी उसमें से इस तरह से लेंगे देखे यह ध्यान में रखना है इसको हम नीचे से नहीं लें इस तरह से यहां पर डालेंगे और थर्ड चैन स्टिच में जाएंगे इस तरह से और यहां पर एक बार फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे अब देखे यहां नेक्स्ट में हमारे पास एक बार सिंगल क्रोशिया किया और एक बार हमने यहां पर दो हमारे इस साइड सिंगल क और बीच में दो का हमने यहां पर गैप दिया है यहां पर हमारे बीच में टोटल आठ डबल प्रोशीय थे देखिए इस तरह से अटेच हो गया यहां हर एक कली में एक एक फ्लावर अटेच होगा देखे आपको मैं एक और लगा कर दिखाती हूँ देखे यहां पर एक बार सिंगल क्रोसिया किया नेक्स्ट में भी एक बार सिंगल क्रोसिया किया और जब हम थर्ड में लेंगे तो फ्लावर को हम इस तरह से उल्टा करेंगे और जो हमने यहाँ पर यह परल बनाया था तीन की चैन का उसमें डालेंगे और नीचे से हम थर्ड अला स्टीच लेंगे और इस तरह से सिंगल क्रोशिया कर देंगे अब नेक्स्ट वाले लूप में जाएंगे और यहाँ पर एक बार सिंगल क्रोशिया करेंगे एक बार नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया करेंगे फिर से हम थर्ड लूप में जाने से पहले यहां से इसको इस तरह से अटेच करेंगे नेक्स्ट में जाएंगे और यहां पर इस में से इस तरह से निकालेंगे इस तरह से हमारा सिंगल क्रोशिया हो गया अब एक बार हम नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया करेंगे और एक बार इस तरह से देखे हमारे हर एक कली में एक-एक फिलावर अटैच होता चला जाएगा और नेक्स राउंड में मैं आपको इनको यहां से अटैच करना बताऊंगी अबी मैं सबी फिलावर लगा कर अटैच कर लेती हूँ यहां पर मैंने सभी फ्लावरों को अटेच कर दिया है अब देखिए यहां से भी मैं आपको अटेच करना बताऊंगी देखिए यहां से मैं ग्रीन कलर को यहां से इस तरह से जो हमने यहां पर पर्ल श्टिच बनाया है उसके अंदर से इस तरह से ग्रीन कलर को सिंगल स्टिच के साथ इस तरह से जोइट करेंगे अब यहां पर एक, दो, तीन तीन चैन बनाने के बाद यहां पर आएंगे और यहां पर एक बार सिंगल करूशिया करेंगे फिर से यहां पर एक, दो, तीन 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 चैन बनाने के बाद नेक्स्ट पर्ल स्टिच में आएंगे यहां पर सिंगल करूशिय के साथ पहले इसको जोइट करेंगे फिर यहां पर एक, दो, तीन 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 चैन लेने के बाद यहां से अगले दो लूप उठाएंगे और यहां से इस तरह से परल स्टिच बना देंगे फिर से एक, दो, तीन तीन चैन लेने के बाद देखे यहां से अगले दो लूप उठाएंगे और यहां से फिर से परल स्टिच बना देंगे यहां पर तीन परल स्टिच मैं बनाऊंगी फिर नेक्स्ट में तीन चैन लेंगे और यहां से अगले दो लूप उठा कर फिर से हम पर्ल स्टीच बना देंगे देखी इस तरह से अब फिर से मैं इसी ब्लोक में जाऊंगी सेम प्लेस पर और यहां पर सिंगल करोशिय के साथ इसको इस तरह से अटेच कर देंगे अब फिर से यहां पर एक, दो, तीन तीन चैन लेने के बाद यहां पर जाएंगे और यहां पर इसको सिंगल करोशिय के साथ अटेच कर देंगे फिर से एक, दो, तीन तीन चैन लेने के बाद नेक्स्ट परल स्टीच में जाएंगे और यहां पर एक बार सिंगल क्रोशिया किया फिर से हम तीन बार परल स्टीच बना कर रेडी करेंगे इस तरह से एक बार बनाया फिर से यहां पर तीन चैन लेंगे और next purl stitch बनाया फिर से एक दो तीन और यहाँ पर फिर से हम purl stitch बनाएंगे और फिर से इसी ब्लोक में आएंगे और यहाँ पर इसको single crochet के साथ joint करेंगे फिर से यहाँ पर एक दो तीन तीन चैनल देने के बाद यहाँ पर आएंगे और single crochet के साथ joint करेंगे अब देखिए यहाँ पर एक दो तीन तीन चैनल लेने के बाद हम जहाँ से हम joint करेंगे उस purl stitch में हम आएंगे और पहले तो हम इसको इस तरह से लूप लेंगे और यहाँ से देखिए हम इसको उपर की तरफ से एक stitch यहाँ से लेंगे यह हमारे क्रोशिया हुक में तीन stitch हो गए अब तीनों को हम इस तरह से एक साथ निकाल लेंगे फिर से हम यहाँ पर एक दो तीन तीन चैनल लेने के बाद यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे फिर से एक दो तीन तीन चैनल लेने के बाद इस पर stitch के ऊपर टोप पे आएंगे और यहाँ पर तीन बार फिर से हम पर stitch बनाएंगे एक दो मैं यहाँ दो में परल स्टीच बनाकर रेडि कर लेती हूँ फिर नेक्स्ट प्लावर भी आपको जोडना बताऊंगी देखे यहाँ पर भी यहाँ भी मैंने परल स्टीच बना लिए तीन बार और इसमें भी बना लिए अब तीन चैन करने के बाद मैं जहां से हम इसको जोइट करेंगे वहां तक आ गए हैं वहां से इस तरह से हम तीन चैन को लेकर यहां से इस तरह से लूप लेंगे और इधर से हम इस वाले फ्लावर को जहां से हमने पर स्टिच बनाया था उसके अंदर से जहां तीन की चैन बनाई हुई है हमने यहां से इस तरह से एक स्टिच निकाल लेंगे और यहां पर हमारे तीन स्टिच हो गए अब तीनों को हम एक साथ निकाल लेंगे देखे इस तर भी फ्लावर जोड़ कर अटेच कर लेती हैं हमारी एड्रेस बन कर रेडी हो गई है यहां पर सभी फूलों को मैंने अटेच कर दिया है आपको यह कैसी लगी प्लीज कोमेंट करके बताना प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जुरूर करना थैंक यू थे मुर सुऴर चेज जो प्लूच जू को इरू खेचे पूलों को छूलोशना देवां प्लीज भूँ है व्लीज़ प्माराजOn